हेलो प्यारे छात्रों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न बैंक के सभी प्रश्नों के उत्तर जानने का प्रयास करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि ये आपका जो एनसीईआरटी के लर्निंग आउटकम पर आधारित होता है, आपका ये पेपर है 12 नवंबर को होने वाला है और इसके अंतर्गत आपके चार विषय दिए गए हैं। आपका पहला सब्जेक्ट यहाँ पे विज्ञान है, इसके बाद सेकेंड आपका गणित, तीसरा आपका हिंदी है और चौथा आपका यहाँ पे क्या है, सामाजिक विज्ञान। यानी कि आपको चार सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। आपको इस सर्वे में आपको जो है उपलब्ध सर्वे पेपर देने के लिए जो आपका 12 नवंबर को होने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में जो है कक्षा आठवीं का विज्ञान विषय के कुछ क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो आपके तैयारी में चार चांद लगा देंगे। तो आपको इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, बिल्कुल वीडियो को स्किप नहीं करना है बच्चों। आपके इस सीरीज में सभी प्रश्न के आंसर यहाँ पे दिए जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, आपको क्वेश्चन पढ़ना है, इसमें आपके चार विकल्प दिए गए हैं, आपको सही आंसर चुनकर उसमें आपको घेरा लगाना है। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए। तो आपको ये कथन पढ़ना है। पहला आपको लिखा है बीजों के अंकुरण के लिए नमी आवश्यक है। सेकंड में आपका लिखा है पौधों की जड़ों द्वारा जल, खनिज और उर्वरकों का अवशोषण होता है, ठीक है। तो आंसर आपको यहाँ पे बताना है कि किन कथनों से स्पष्ट होता है कि फसल के लिए सिंचाई आवश्यक है। तो देखिए आपको जो पहला लिखा है कि अंकुरण के लिए नमी आवश्यक, तो नमी आपका यानी कि आपका जल की बात कर रहा है। इसके बाद आपका सेकंड में लिखा है कि आपका पौधों की जड़ों द्वारा जल, खनिज और उर्वरक, ठीक है, आपके ये तीन चीज़ें जो है यहाँ पे अवशोषण करता है, यानी इनसे स्पष्ट होता है कि आपका फसल के लिए सिंचाई आवश्यक है। आपका यहाँ पे जो थर्ड पॉइंट लिखा है सिंचाई से मिट्टी का गठन सुधर जाता है, इसमें आपका जो है यहाँ पे थर्ड पॉइंट और आपका चौथा पॉइंट सिंचाई से मिट्टी का ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है, इससे आपका स्पष्ट नहीं होता है, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे बी नंबर आपका सही हो जाएगा। पहला और दूसरा यहाँ पे सिंचाई के लिए आपका आवश्यक साधन कहला जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, निम्नलिखित में से किस कार्य से मिट्टी के पोषक तत्व प्राप्त नहीं आती, यानी मिट्टी को पोषक तत्व प्राप्त नहीं होता, किस चीज़ों से नहीं होता है। तो आपका क्या होगा यहाँ पे कटाई करने से क्या उसे मिट्टी का पोषक प्राप्त होगा, कभी नहीं होगा। यानी कि आपका क्या है, इससे हो सकता है जीवों को खाद का उपयोग से। इसके बाद आपका यहाँ पे खेत के कुछ समय बिना कुछ उगाए छोड़ देना, इससे भी अब क्या होगा यहाँ पे पोषक तत्व तो मिल जाएगा। फसल चक्कर के द्वारा भी आपको जो है मिट्टी को पोषक तत्व तो मिल जाएगा, लेकिन यहाँ आपको पेड़ काट देना यानी कटाई कर देना, इससे बिल्कुल आपको मिट्टी को पोषक तत्व तो नहीं मिल पाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए,
क्या इंग्लिश बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां इंग्लिश के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा के मदद से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप इंग्लिश बोलने से हिचकिचाते हैं, अपने इंटरव्यू के लिए इंग्लिश सीखना चाहते हैं, अपने आप को इंग्लिश में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है।
आज ही डाउटनट ऐप पर आकर ये कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर इंग्लिश बोलने के सपने को पूरा कीजिए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में लिखा है, चित्र में दिया गया कृषि यंत्र किस कार्य के लिए उपयोगी है? तो आपको आंसर यहाँ पे जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होने वाला है और इसे बहुत सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे समझाना है। तो क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, देखिए आपका यहाँ पे ट्रैक्टर का कल्टीवेटर दिया गया है। आप हमेशा जानते होंगे, यदि आप गांव में रहते हैं तो आप ट्रैक्टर तो जरूर देखे होंगे, उसमें कल्टीवेटर लगा होता है जो ये आपका जोतने के लिए प्रयोग में आता है। यानी आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे बी नंबर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथे में देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, बूझो ने पौधे लगाने के लिए दो गमले तैयार किए, किस गमले में पौधे का ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलेगा? तो देखिए आपका जिसमें मिट्टी होंगे, गोबर के खाद होंगे, वहाँ पे आपका ज़्यादा ह्यूमस मिलेगा, लेकिन आपका यहाँ पे यूरिया मिला दिया गया है मिट्टी के साथ, इसलिए आपका ह्यूमस यहाँ पे कम मिलेगा। यानी आंसर आपका क्या हो जाएगा, पहला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन आपका दिया गया है, ये आपका प्रश्न दिया गया है आपका पहले वाले में पादप और अपशिष्ट यहाँ पे दिया गया है, सेकंड में आपका यहाँ पे मिट्टी, पॉलीथीन, कांच के टुकड़े और प्लास्टिक के टुकड़े दिए गए हैं। क्वेश्चन आपको पूछा गया है, उपरोक्त चित्र में दो गमले आ और बाप दिख रहे हैं, गमले के अंदर पड़े हुए पदार्थ पदार्थों का आपको अवलोकन करना है और अनुमान लगाना है कि गमले की सामग्री में एक महीने पश्चात क्या अंतर दिखाई देगा। तो आप जानते हैं यदि आपको आप पृथ्वी पर पॉलीथीन या फिर प्लास्टिक आप फेंक देंगे तो वो कभी अपघटित नहीं होता है, लेकिन जैसे आप पादप अपशिष्ट यानी कि पौधे के आपके पत्तियां हो गए, डाल हो गए, छिलके हो गए, ये सभी क्या होते हैं, जल्दी से क्या होते हैं, अपघटित हो जाते हैं। यानी आंसर क्या हो जाएगा आपका, पहला हो जाएगा गमले आ की सामग्री का अपघटन हो जाएगा। बाकी आपका सभी तीनों क्वेश्चन यहाँ पे आंसर आपके सही नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर छः में देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, एक नमीयुक्त रोटी को किस डब्बे में ढककर कुछ दिनों तक रखने पर उसमें फफूंद आ जाती है। तो आंसर आपका यहाँ पे क्या होगा, बोल रहा है कौन सा परिस्थिति आपका उत्तरदायी होता है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे बच्चों, पहला हो जाएगा सूर्य की अनुपस्थिति में। यदि कहीं पर सूर्य नहीं पड़ेगा, प्रकाश नहीं जाएगा, तो क्या होगा, वहां पे जल्दी फफूंद वहां पे लग जाएंगे। ठीक है, आंसर यानी आपका पहला ही यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए यहाँ पे दिया गया है, नीचे दिए गए पौधों के चित्र में किस पौधे की जड़ नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करेंगी। तो देखिए नाइट्रोजन स्थिरीकरण जड़ जिसमें सबसे ज़्यादा होगा वहां पे ज़्यादा काम करेगा। यानी पहला वाला आपका देखिए यहाँ पे चने का पौधा है, यानी इसी में क्या होगा, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण ज़्यादा होगा। बाकी में सब में कम जड़ें हैं, इसलिए इन चीज़ों में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण बहुत कम मात्रा में होगा। तो ठीक है, आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, पहला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए यहाँ पे आठवां क्वेश्चन दिया गया है, बूझो ने अपने घर जाना चाहता है, उसके सामने चार रास्ते दिए गए हैं। यानी आपका देखिए आपका ये बूझू है, इसके बाद सामने आपके चार रास्ते हैं, एक दो तीन और चार। पहला रास्ता आपका चिकनी मिट्टी का है, दूसरा रास्ता आपका घिसा संगमरमर का है, तीसरा आपका गिट्टी का है और चौथा आपका बर्फ है। तो देखिए सबसे ज़्यादा आपका जो है पूछ रहा है कि किसमें आपका फिसलने की संभावना सबसे कम है, तो गिट्टी में आपका क्या होगा, सबसे कम फिसलने की संभावना होगी। आप इसे लॉजिक तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक है, आंसर आपका यही हो जाएगा, सी नंबर गिट्टी हो जाएगा। बाकी आपका संगमरमर फिसल जाएगा, बर्फ में पिघल जाएगा और चिकनी मिट्टी में आप फिसल जाते हैं, आप खुद अनुभव कर चुके होंगे। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे अगला क्या है, नौवां क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, कॉलम ए और कॉलम बी वैज्ञानिकों के आपके नाम दिए गए, खोज और नाम, ठीक है। तो आपको इसी को बताना है आंसर। तो लुई पास्चर आप जानते होंगे क्या है, इन्होंने किण्वन की खोज की थी। इसके बाद रॉबर्ट कोच क्या है, तो रॉबर्ट कोच ने आपका एंथ्रेक्स जीवाणु की खोज किए थे। एडवर्ड जेनर जो है चेचक की खोज किए थे। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है आपके अलेक्जेंडर जो फ्लेमिंग है, इन्होंने पेनिसिलिन की खोज की थी, ठीक है। इसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, पहले का आपका यानी कि तीसरा, इसके बाद दूसरे का आपका दूसरा, ठीक है। यानी आपका जिसमें पहले का तीसरा दिया होगा वही आपका सही आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए आपका सी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आपको ये आंसर आपको लगा देना है। क्वेश्चन नंबर दसवें में देखिए यहाँ पे दिया गया है, बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चन का हम हल करेंगे क्योंकि समय बहुत कम है आपके पास, आप जो है जल्दी जल्दी से इसे देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दस में लिखा है, ब्रेल पद्धति चाक्षु विकृति युक्त व्यक्तियों के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन है, इस पद्धति के आविष्कारक कौन है? तो आंसर जानते होंगे ब्रेल पद्धति जो है फ्रांस के एक वैज्ञानिक थे जो अंधे थे, उन्होंने खोज किया था, ब्रेल लुई ब्रेल नामक वैज्ञानिक ने किया था ब्रेल पद्धति का। क्वेश्चन नंबर यानी आपका आंसर यही हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह में यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दो कीप दिए गए हैं, ठीक है। पहले में आपका यहाँ पे क्या दिया गया है, पहले कप में पानी है, दूसरे कप में खाली मोमबत्ती लेकर इसमें डाला गया है। तो आंसर यहाँ पे क्या लिखना है आपको बताना है कि इसमें से जबकि पहला कप जिसमें पानी है आग नहीं पकड़ता है, जबकि कप का गर्म पानी होने लगता है, ठीक है। यानी आपको बताना है कागज के कप में दी गई उष्मा चालन ज्वाला में चली जाती है। सेकेंड में लिखा है जल की उपस्थिति में ताप कागज के ज्वलन ताप तक नहीं पहुंच पाता है, यानी आपका इसमें दोनों आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे आपका हो जाएगा सी नंबर, सत्य आ और बा दोनों आपके सत्य हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए बारह नंबर पर क्या लिखा गया है, मैं एक वाद्य यंत्र हूँ, मुझ में ध्वनि कंपित तनित झिल्ली द्वारा उत्पन्न होती है, बताओ मैं कौन हूँ? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा तबला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, आपको अच्छे से क्वेश्चन तैयार करना है, यदि आप अच्छे से कर लेंगे आप नास के आपके जो आपका सर्वेक्षण होने वाला है बारह सितंबर को, आपका बारह नवंबर को आपका पेपर है, उसमें आप अच्छे स्कोर कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखिए, इसमें लिखा है पहली बेंच पर बैठा हुआ छात्र ब्लैक बोर्ड पर जो लिखा गया है उसे पढ़ना मुश्किल होता है, यानी पास की वस्तुओं को नहीं पढ़ पाता है जबकि दूर की वस्तुओं को पढ़ पाता है। ऐसा कब होता है, जब आप दूर की वस्तुएं पढ़ पाएँ और पास की वस्तुएं नहीं देख पाएँ, ये होता है आपका दूरदृष्टि दोष में होता है। यानी आपका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, यानी छात्र क्या है दूरदृष्टि दोष से पीड़ित है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह में यहाँ पे दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा त्वचा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, त्वचा के लिए सबसे जो उपयोगी आपका होता है कपास होता है, ठीक है, कपास आप जानते होंगे अच्छे से। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह में देखिए यहाँ पे लिखा गया है निम्न में से कौन सा परिवर्तन उल्टा किया जा सकता है? तो बच्चों उल्टा का मतलब होता है यानी आपका जो पुरानी स्थिति में है आप उसको चेंज करने के बाद पुनः उस स्थिति में ले आए। जैसे आपकी यदि लकड़ी को क्या करें, आप उसको जला दें, तो जलाने के बाद वो राख या फिर आपका कोयले में बदल जाएगा। तो क्या कोयले को हम पुनः लकड़ी में बदल सकते हैं? बिल्कुल नहीं बदल सकते हैं। यानी आपका क्या हो जाएगा, ये आपका भौतिक परिवर्तन नहीं कहलाएगा, रासायनिक परिवर्तन कहला जाएगा। तो पूछा है जो आपका पुरानी स्थिति में बदल जाए, यानी क्या होगा यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन बर्फ का पिघलना, बर्फ को क्या करेंगे हम, यदि आपका गर्मी आता है तो बर्फ पिघल कर पानी हो जाता है, लेकिन जैसे ही ठंडी आता है तो वो पुनः पानी क्या होता है, ठंडी में जो है टेम्परेचर माइनस होने पर वो पुनः बर्फ बन जाता है पानी। तो ये क्या होगा आपका पुरानी स्थिति में परिवर्तन यानी उल्टा हो गया। आंसर आपका पंद्रह का यही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में देखिए, यहाँ पे लिखा है दिए गए चित्र को बूझो, एक जलती हुई मोमबत्ती के दो भिन्न नलिकाओं। आपका यहाँ पे दो व्यक्ति है, देखिए पहला आ है दूसरा बा है। तो ये मोमबत्ती को देखना चाहता है बच्चा, तो यानी पहला आपका सीधा नली है, दूसरे में आपका देखिए ये टेढ़ा है, यानी टेढ़े पे वो नहीं देख पाएगा लेकिन आपका सीधे वाले पे देख पाएगा। आंसर यही पूछ रहा है कि आपको किस स्थिति में मोमबत्ती जो है स्पष्ट रूप से दिखाई देगी, तो यानी आपका पहले वाले में जो सीधा है उसे दिखाई देगा। आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे आ नंबर हो जाएगा। I hope ये आपको वीडियो पसंद आ रही है। वीडियो यदि आपको पसंद आ रही है, समझ आ रहा है तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे भी आपके सभी सब्जेक्ट के यहाँ पे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सत्रह में दिया गया है एक बस तीन घंटे में नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो बस की आपका चाल पूछना है। तो चाल बराबर का क्या होता है बच्चों, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय होता है, ठीक है। तो दूरी बटे समय यानी आपका नब्बे यहाँ पे दूरी दी गई है और समय आपका तीन घंटे दिया गया है। भाग देंगे आप इसमें, जैसे आप इसमें भाग देंगे तीस तिहाई आपका नब्बे हो जाएगा, यानी तीन किलोमीटर तीस किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तीस तिहाई नब्बे हो जाएगा, यानी आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे सी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर किसका, सत्रह नंबर की बात करें, सत्रह नंबर। क्वेश्चन नंबर अठारह में देखिए, बूझो चार समान परखनलियों में से पानी की समान मात्रा को गर्म करता है, वह अपनी परखनलियों को ज्वाला के विभिन्न क्षेत्रों में रखता है। तो देखिए आपका ये आपका ये क्षेत्र है उसके ज्वाला के, तो आपको बताना है कि सबसे पहले जो है किस क्षेत्र में सबसे पहले पानी उबलेगा। तो जो सबसे पहला आएगा, सबसे पहले टेम्परेचर उसके ताप में आएगा, वही तो सबसे पहले उबलेगा ना, यानी आपका क्या हो जाएगा आंसर यहाँ पे परख नली आपका पहला ही इसका आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए यहाँ पे लिखा गया है, पहेली का हाथ जलती हुई मोमबत्ती दुर्घटना बस रख जाता है, उसने तुरंत वापस खींच लिया, उसे उष्मा महसूस हुई, यह संवेदन किसके द्वारा ले जाया गया। ये जानते हैं आप, यदि आग में आप अपना हाथ रख देंगे तो जल्दी से आपको क्या होगा, उष्मा महसूस होता है। तो यही पूछा गया है किसके कारण होता है, तो आंसर आपको यहाँ कर देना है तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा, इसका आपका ये सही आंसर हो जाए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए आपका बीसवां क्या लिखा है बच्चों, यहाँ पे दिया गया है निम्न में से कौन सा विद्युत धारा के तापीय प्रवाह का उपयोग करता है। तो विद्युत यानी तापीय प्रवाह की बात करें जिसमें उष्मा निकलता हो, तो जैसे आप विद्युत इस्त्री की बात करें जो आपका प्रेस होता है, इससे आप देखते हैं आप कपड़े जब आपको प्रेस करना होता है तो वो गर्म हो जाता है, यानी आपका आंसर यहाँ पे यही करेक्ट आपका हो जाए। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में देखिए यहाँ पे दिए गए चित्र को आपको ध्यान से पढ़ना है, आपको इसके बाद बताना है कि पानी की एक टंकी में दिए गए चित्र आ, बा, सा और दा बिंदुओं पर चार नए चार नए नल लगाए गए हैं। किन नलों से पानी बराबर दाब पर बहेगा? दाब कब बराबर होगा? जब उनकी स्थिति समान होगी, यानी बराबर ऊंचाई पर होंगे। तो पहला वाला देखिए, यहाँ पे आ हमारा यहाँ से लाइन गया उतरा है, लेकिन बा और सा एक ही लाइन पर मौजूद है और दा आपका नीचे है, यानी आपका बा और सा यहाँ पे क्या हो जाएगा? आपका समान दाब यहीं पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? आपका बच्चों यहाँ पे आंसर जो आपका हो जाएगा इक्कीस का हो जाएगा अ नंबर, यानी बा और सा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए अगला क्या है यहाँ पे आपका बाईसवां दिया गया है, किसी चाकू को घिसकर तेज करने के लिए निम्नलिखित में से किस सतह की सबसे अधिक उपयुक्त होगी? देखिए जो आपका चाकू होता है ठोस को ठोस की आवश्यकता पड़ती है, यानी आपका क्या होगा सबसे ठोस इसमें क्या हो जाएगा आपका पत्थर हो जाएगा, यानी पत्थर पर घिसने पर यह आपका चाकू तेज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में देखिए, भारी वाहन के टायरों पर बड़े और चौड़े क्यों होते हैं? तो इसका आंसर बच्चों आपका हो जाएगा दाब को कम करने के लिए, ठीक है, आपको सुंदर दिखने के लिए नहीं होता है, ना फिर आपका बल कम करने के लिए होता है, ना आपको गति बढ़ाने के लिए। आंसर आपका हो जाएगा दाब को कम करने के लिए। क्वेश्चन नंबर चौबीस में देखिए, बाल्टी में रंग भरा हुआ है, सोनू खाली पिचकारी का सिर बाल्टी में डुबोकर पिचकारी पिचकारी को खींचकर छोड़ देता है, तो देखता है कि रंग पिचकारी पर भर गया है, ऐसा क्यों होता है? तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे आंसर हो जाएगा वायुमंडलीय दाब के कारण इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है ट्वेंटी फाइव नंबर पर, नीचे दिए गए चित्र में से चारों बर्तनों को ध्यान से आपको देखना है। यहाँ पे चार बर्तन तीन सौ एम एल, पचास एम एल, पाँच सौ एम एल और यहाँ पे साठ एम एल दिया गया है। आपको बताना है कि आपको इसको घटते क्रम में यहाँ पे जमाना है। तो सबसे पहले आपका 500 एम एल वाला आएगा, यानी आपका सा नंबर, तो सा नंबर आपका देखिए यहाँ पे डी नंबर पे है। इसके बाद आपका 500 एम एल के बाद आपका यहाँ पे क्या होगा 300 एम एल वाला आएगा, यानी आपका आ नंबर। तो देखिए यानी आपका सेटिस्फाई यही करता है, यानी आंसर आपका यही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए 20 आपका कौन सा होगा 26 नंबर। यहाँ पे पूछा गया है कोई व्यक्ति पैराशूट की सहायता से आसमान से नीचे की ओर आ रहा है, तो आपको बताना है इस घटना में कौन सा बल कार्य करता है। तो जब भी कोई वस्तु हम ऊपर फेंकते हैं बच्चों, ऊपर फेंकने के बाद वो वस्तु पुनः नीचे लौट कर आता है। आपने गेंद ऊपर फेंका होगा, पत्थर फेंका होगा, वो वस्तु पुनः ऊपर से लौट कर नीचे आता है, यानी ये होता है संभव होता है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। आपका यही आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। I hope ये आपको वीडियो पसंद आ रही है। वीडियो बच्चों पसंद आ रही है तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेंटी सेवन पर, निम्नलिखित में से कौन से प्रभाव से वन उन्मूलन के कारण नहीं होता है, ठीक है। तो आपको आंसर बच्चों इसमें बताना है, ट्वेंटी सेवन का आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी नंबर, ऑक्सीजन मात्रा का बढ़ना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में देखिए, मैं कोशिका के विभिन्न कार्यों को नियंत्रण करता हूँ, मैं कौन हूँ? आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा केंद्रक हो जाएगा, ठीक है। आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए जल्दी जल्दी आंसर आपको यहाँ पे बताए जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे ट्वेंटी नाइन में लिखा गया है, नाइट्रोजन चक्र के कारण वायुमंडल की नाइट्रोजन की मात्रा क्या होगी? तो आंसर आपको इसमें लिख देना है 29 के यहाँ पे हो जाएगा डी नंबर आपका क्या होगा यहाँ पे स्थिर रहती है। क्वेश्चन नंबर लास्ट देखिए थर्टी नंबर, किस रेशे का ऊन के साथ मिलाकर कालीन या गलीचा बनाए जाते हैं? तो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा बी, बी आपका हो जाएगा रेयान हो जाएगा, ठीक है। तो हमने इस पार्ट में जो है तीस क्वेश्चन किए हैं। देखिए वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हम चाहते हैं छोटा वीडियो आपका बनाएं, पार्ट में लेकर आए तीस तीस क्वेश्चन के, जिससे 122 क्वेश्चन आपके जो है यहाँ पे आपके पाँच तीन पंद्रह यानी कि आपके जो है चार वीडियो में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।